सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और वीडियो में स्वागत है। आप लोग यहाँ पे काफी सारी रिक्वेस्ट कर चुके हो कि यार Redmi Note 10s का Redmi Note 10 के साथ एक फुल कंपैरिजन बता के बता दो कि कौन सा कितना अच्छा देखने को मिल जाता है कैमरा के डिपार्टमेंट में, डिस्प्ले के डिपार्टमेंट में या ओवरऑल MIUI के डिपार्टमेंट में। तो आज की वीडियो में यहाँ पे आपको पूरा क्लियर कट यहाँ पे देने वाला हूँ full comparison Redmi Note 10s versus Redmi Note 10 का। बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करेंगे, उससे पहले भी तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का बटन नीचे देखने को मिलेगा यार, उसको प्लीज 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 दबा दो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बिना सोचे यार लाइक शेयर जरूर से कर देना। अब देखो यहाँ पे यार दोनों का ही बेस वेरिएंट के बिटवीन में आपको पच्चीस सौ रुपए का डिफरेंस देखने को मिलता है। I think यार पच्चीस सौ रुपए काफी बड़ा ह्यूज रोल प्ले करता है किसी को फोन डिसाइड करने में। अगर यहाँ पे मैं बात करूं सबसे पहले डिस्प्ले की, तो लिटरली कोई भी डिफरेंस डिस्प्ले में आपको नहीं देखने को मिलेगा। अगर बात करूं ब्राइटनेस वगैरह की तो सिमिलर दोनों की ब्राइटनेस है, चाहे इंडोर्स हो आउटडोर्स हो। कलर एक्यूरेसी भी दोनों में एज सच सिमिलर ही देखने को है। एक चीज का मैंने फर्क यहाँ पे नोटिस किया है कि जो Redmi Note 10 की डिस्प्ले है थोड़ी आपको कूलर टिंट के साथ आती है as compare to Redmi Note 10s, जिसकी थोड़ी सी वार्मर या मैं कहूँ येलो टिंट के साथ यहाँ पे डिस्प्ले मुझे देखने को मिली है। बाकी बेजल्स वगैरह दोनों में ही सिमिलर है, कैमरा कटआउट दोनों में सिमिलर है, कोई भी डिफरेंस एज सच आपको यहाँ पे नोटिस नहीं होने वाला है क्योंकि दोनों ही एकदम सिमिलर है। दोनों में ही गोरिल्ला ग्लास की यहाँ पे आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। तो अगर आप देखो फ्रंट में डिस्प्ले के हिसाब से तो कोई भी डिफरेंस आपको डिस्प्ले में नहीं देखने के लिए मिलेगा। बाकी उसके अलावा दोनों में ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। अब यहाँ पे एक चीज मैं बताऊं, दोनों की स्पीड सुपर फास्ट है, लेकिन यहाँ पे यार जो Redmi Note 10s है इसके साथ मैंने इशू फेस किया है कि इसकी फिंगरप्रिंट सेंसर कभी-कभी यार धोखा दे जाता है। धोखा इन the sense यार कभी-कभी ये हैंग टाइप का हो जाता है जिसमें जल्दी से ये अनलॉक नहीं होता है। और इसका मुझे मेन रीजन लगता है MIUI 12.5, जिसकी बदौलत यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट सेंसर है कभी-कभी अटक सा जाता है, एकदम इंस्टेंटली अनलॉक नहीं देता है, जहां पे Redmi Note 10 का बहुत ही इंस्टेंटली अनलॉक दे देता है। बाकी अगर यहाँ पे बात करें परफॉर्मेंस की, जो कि एक थोड़ा सा डिफरेंस आपको दोनों में प्ले करता हुआ देखने को मिलेगा। Redmi Note 10s में आपको यहाँ पे MediaTek का Helio G95 processor देखने को मिलता है, वहीं पे आपको Redmi Note 10 के अंदर Snapdragon 678 processor देखने को मिलता है। अब ऑन पेपर अगर मैं बात करूं तो ऑफकोर्स MediaTek का Helio G95 जो है आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पे बना है। इवन इसका AnTuTu score हो गया या Geekbench score हो गया, आपको बेटर देखने को मिलेगा as compare to Redmi Note 10। अब यहाँ पे अगर मैं डे टू डे यूजर्स की बात करूं तो इसमें डिपेंड करता है यार इसके ऑप्टिमाइजेशन पे। अगर मैं कहूं कि हाँ यार अभी भी आपको ये जो G95 है फास्ट देखने को मिलता है, तो यहाँ पे कोई भी झूठ नहीं होगा। जी हाँ, आपको यहाँ पे ऐप ओपनिंग हो गई या डे टू डे यूजर्स हो गया, आपको ये फास्टर G95 देखने के लिए मिलेगा। लेकिन यार यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन की बात मैंने करी उसमें ये थोड़ा सा मात खा जाता है, क्योंकि आपको ये जिटरीनेस वगैरह काफी ज्यादा प्रोवाइड करता है। इसी के साथ साथ इसके अंदर आता है हीटिंग इशू, जो कि बहुत ही ज्यादा आपको मिलेगा। 45, बहुत बार पार हो गया है, चाहे चार्जिंग के टाइम हो, चाहे गेमिंग के टाइम हो, चाहे मल्टीटास्किंग के टाइम हो, ये आपको Redmi Note 10s में थोड़ा सा इशू देखने को मिलता है। बाकी अगर मैं बात करूं Redmi Note 10 की, तो आपको एक ये परफेक्ट परफॉर्मेंस टाइप से मेरे हिसाब से प्रोवाइड करता है। एक आपको अच्छा सा यहाँ पे इसके अंदर मल्टीटास्किंग भी देखने को मिल जाती है, क्विकली ऐप ओपनिंग भी देखने को मिल जाती है, इतना जिटरीनेस नहीं देखने को मिलता है। तो ये एक इसके अंदर जो MIUI 12 है ये मुझे काफी बेटर लगा एज कंपेयर टू इसके अंदर जो MIUI 12.5 है। अगर आप पूछोगे डे टू डे लाइफ में आपको कौन सी बेटर स्मूथनेस परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है, तो वो मुझे यहाँ पे Redmi Note 10 लगा है as compare to Redmi Note 10s as a fact of matter. बाकी अगर मैं बात करूं गेमिंग की, तो जैसे कि मैंने बताया Redmi Note 10s में आपको अच्छी सेटिंग्स, हायर सेटिंग्स मिलती है गेम खेलने के लिए, लेकिन इसके अंदर आपको जो जिटरीनेस वाला इशू है, थोड़ा सा हैंगिंग वाला जो इशू है, फ्रेम ड्रॉप वाला इशू है, इसके अंदर थोड़ा सा ज़्यादा अभी मुझे देखने को मिला है as compare to Redmi Note 10। अब हाँ, इसकी यार अगर आप हायर सेटिंग में खेलोगे तो इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा और देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन अगर आप इसके मीडियम सेटिंग में खेलते हो तो इसमें आपको एज सच इशू नहीं आएगा। अब यहाँ पे मैं बता दूं कि यार जो स्नैपड्रैगन 678 है ये not at all as a gaming chip, क्योंकि आपको ये एक बैलेंस परफॉर्मेंस के लिए देने के लिए बनाया हुआ है और वो चीज़ ये प्रोवाइड करता है। आपको डे टू डे लाइफ में आपको कोई भी इशू नहीं आएगा, लेकिन अगर आप हैवी गेमर हो तो इतना ज़्यादा आपको ये हैवी गेमिंग भी नहीं दे पाएगा जितनी यहाँ पे G95 देता है। लेकिन इसके साथ इसका कौन आता है वो है हीटिंग वाला, जो कि आपको 45 46 पार ले जाता है। उसके बाद गेमिंग करना इसके अंदर इंपॉसिबल हो जाता है, क्योंकि COD तक इसके अंदर फ्रेम ड्रॉप दिखाता है TDM के अंदर। वो चीज़ एक्चुअली मुझे इसके साथ नहीं मिली, तो ये एक अच्छा साइन है मेरे हिसाब से। बाकी अगर मैं बात करूं बैटरी एंड चार्जिंग की, तो ऑन पेपर तो दोनों में आपको सिमिलर बैटरी सिमिलर चार्जिंग देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूं बैटरी बैकअप की, तो यहाँ पे इसका बैटरी बैकअप आपको एट टू नाइन आवर्स का ईजिली देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा ज्यादा अच्छी बैटरी यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है, जबकि Redmi Note 10s का सेवन टू एट आवर्स का बैटरी बैकअप मुझे देखने के लिए मिला है। और यहाँ पे चार्जिंग भी 33 वॉट की दोनों में ही मिल जाती है, लेकिन Redmi Note 10s में मैंने पाया है कि इसकी चार्जिंग थोड़ी सी फास्ट होती है as compare to Redmi Note 10, जहां पे यार एक घंटा 20 या 25 मिनट लेता है, वहीं पे ये एक घंटा 30 से 35 मिनट लेता है। तो इतना डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया। दोनों में सिमिलर होने के बावजूद इतना डिफरेंस कैसे देखने के लिए मिला? एटलीस्ट चार्जिंग में बैटरी बैकअप तो चलो ठीक है मान सकता हूं, चार्जिंग में ऐसा डिफरेंस क्यों है I don't know. बाकी उसी के अलावा अगर मैं बात करूं तो दोनों में ही IR blaster, dual speaker similar देखने को मिलता है, कोई भी आपको डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। 3.5 mm जैक है दोनों में ही आपको देखने को मिलेगा, USB type C दोनों में ही आपको देखने के लिए मिलेगी। बाकी दोनों में ही आपको 3 मेमोरी कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, यानी आप एक मेमोरी कार्ड के साथ दो स्लिम दोनों में ही लगा सकते हो। दोनों में ही फोर जी प्लस का सपोर्ट मिलता है, लेकिन यहाँ ध्यान देना कि जो Redmi Note 10s है इसके अंदर डुअल बैंड वाला फोर जी प्लस नहीं मिलता है। Redmi Note 10 के अंदर आपको डुअल बैंड वाला फोर जी प्लस देखने को मिलता है, जो कि आपको बेटर फोर जी प्लस की स्पीड यहाँ पे प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हुए बात करें कैमरास की, तो यहाँ पे थोड़ा सा मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, जहां के Redmi Note 10s के अंदर आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा का सेंसर मेन देखने को मिलता है, Redmi Note 10 में 48 मेगापिक्सल का सोनी का सेंसर मिलेगा। अब एज एक्सपेक्टेड सोनी का सेंसर थोड़ा सा बेटर आपको डिटेल्स वगैरह देता है, लेकिन यहाँ पे मैंने देखा है ये 64 मेगापिक्सल का Note 10s के अंदर भी आपको अच्छी डिटेल देता है कभी कभी। यहाँ पे इसके साथ जो रिजल्ट आए हैं कलर्स वगैरह आपको काफी सिमिलर देखने के लिए मिलेंगे, काफी अच्छे देखने के लिए मिल जाते हैं। थोड़ा सा पॉपी कलर यहाँ पे प्रोवाइड करता है, मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा। बाकी डायनेमिक रेंज भी काफी अच्छी आपको प्रोवाइड करेगा, लेकिन यार कभी कभी ये हिट एंड मिस है। इंडोर लाइटिंग के अंदर कभी कभी आपको अच्छी फोटोज अच्छी डिटेल के साथ देता है और कभी कभी यार एकदम बेकार गुड़ गोबर कर देता है। वहीं पे Redmi Note 10 है आपको एक कंसिस्टेंट इमेज अच्छी सी देता है और इसकी जो रियल टू लाइफ टोन है वो मुझे थोड़ी अच्छी लगी, एक आपको चेंज नहीं करता है सिनेरियो को, ये एक चीज मुझे काफी अच्छा लगा। इंडोर्स में भी आपको फोटोज अच्छी निकालता है, लेकिन मैंने देखा है ये most of the time photos वगैरह को ना जो है काफी स्मूथ कर देता है, एक अच्छा सा मतलब वो रियल टू लाइफ वाला जो इंडोर लाइटिंग में लुक है उसको देने के लिए। तो वो थोड़ा सा इशू इसके अंदर लगा है, जो कि Note 10s में आपको थोड़ी सी ज्यादा डिटेल्स प्रोवाइड करता है कभी कभी, ये चीज थोड़ी सी इसके साथ इशू है। बाकी उसी के अलावा अगर आप फोटोज वगैरह को देखोगे तो दोनों ही काफी अच्छी फोटोज वगैरह निकाल देते हैं। नेकेड आई को आपको इतना कोई डिफरेंस बुरा नहीं लगेगा कि किसी में कोई भी चीज मिसिंग हो। बाकी अल्ट्रा वाइड में मेरा एक क्लियर कट है कि यार Note 10 का अल्ट्रा वाइड मुझे काफी ज्यादा बेटर लगा है, चाहे आपको कलर्स वगैरह में ही क्यों ना हो, चाहे आपको डिटेल्स में ही क्यों ना हो, चाहे आउटडोर में हो चाहे इंडोर में हो, दोनों में ही आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाता है क्लियर कट Note 10 में। बाकी उसी के अलावा यहाँ पे मैक्रो कैमरा दोनों का ही वर्स्ट है, 2 मेगापिक्सल का बिल्कुल भी मजा मुझे नहीं आया है, जो कि मैं इग्नोर करूंगा। बाकी उसी के अलावा अगर मैं बात करूं फ्रंट कैमरा की तो दोनों में ही 13 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है और surprisingly enough I don't know क्यों, लेकिन Note 10 का यहाँ पे 13 मेगापिक्सल बहुत ही अच्छी फोटोज निकालता है इंडोर्स के अंदर एंड इवन आउटडोर में भी निकालता है। लेकिन यार इंडोर्स में पता नहीं क्यों Note 10s का कैमरा कुछ ज्यादा ही स्ट्रगल करता है, जिसमें आपको एकदम ग्रेनी फोटो कभी-कभी देखने को मिल जाती है अगर बैकग्राउंड में थोड़ी हार्श लाइटिंग हो, जिसमें ये एचडीआर इसका पूरा मैसअप कर देता है फोटोज वगैरह को। और एज सच अगर आप Note 10 में देखोगे तो डिटेल्स वगैरह आपको काफी बेटर देखने को मिल जाती है। तो सस्ते में अगर आपको अच्छा कैमरा देखने को मिल रहा है Note 10 में, बस 48 मेगापिक्सल और 64 मेगापिक्सल का इतना ही डिफरेंस है, बाकी सब सिमिलर आपको देखने को मिलता है। तो Note 10 में ऑफकोर्स यार बेटर इमेज आपको देखने के लिए मिल रही है। बाकी अगर आगे बढ़ते हुए बात करें सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे मेजर लोगों का कंसर्न है कि MIUI 12.5 कितना अच्छा है एज कंपेयर टू MIUI 12। अभी जितना इंडिया में आया हुआ है इसके अंदर आपको ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा, बस थोड़े से एनिमेशन में आपको डिफरेंस देखने को मिलता है, जिसमें ये थोड़ा सा फास्टर आपको MIUI 12.5 लगेगा। बाकी और कोई भी फीचर्स वगैरह में आपको ऐसा कोई भी चेंज नहीं देखने को मिलेगा, पूरा ही पूरा सिमिलर है। अब मैंने आपको पहले ही बताया था Redmi Note 10 Pro के अंदर भी जो यार MIUI 12 थी वो इतनी अच्छी नहीं थी as compare to Redmi Note 10, और ये अभी भी मैं केस कह सकता हूं क्योंकि इसके अंदर यार मैं बहुत ही अच्छे से मल्टीटास्किंग, ऐप ओपनिंग सब चीज यहाँ पे इजीली परफॉर्म हो जाती है। हाँ, हालांकि अपने कुछ थोड़े बड़े बग्स इसके अंदर जरूर से देखने को मिलते हैं, लेकिन वो ऐसे नहीं है जिनके बजाय मतलब फोन का एक्सपीरियंस आपको एकदम बेकार हो जाए। जबकि Note 10s में थोड़े मैंने बग्स ज्यादा नोटिस करे हुए हैं, जैसे कि ये फिंगरप्रिंट सेंसर वाला बग है जो कभी कभी वेकअप नहीं होता है, ये भी MIUI 12 के वजह से ही है।
कभी कभी यार इसके अंदर जो ओवर हीटिंग है कैमरा को शट कर देती है, मतलब पाँच से पाँच सात मिनट ही कैमरा में चला पाता हूँ, उसके बाद उतना ओवर हीटिंग का इसका मैसेज आ जाता है कि ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो ये सब यार एज कंसर्न आता है सॉफ्टवेयर के अंदर, जितना इतना अच्छा अभी आपको यार इसके अंदर तो बिल्कुल भी नहीं है जितना अच्छा आपको Redmi Note 10 के अंदर MIUI 12 देखने को मिलता है। लिटरली मैं ये पता नहीं क्यों, लेकिन छोटे वर्जन में आपको अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस देता है। और अगर आप जाना चाहते हो डिजाइन के बारे में तो मैं कहूंगा यार क्या जाना है, दोनों का ही डिजाइन आपको सिमिलर मिलता है, दोनों के कलर भी ऑलमोस्ट आपको सिमिलर देखने को मिल जाते हैं। आगे से, पीछे से, ऊपर से, नीचे से डिजाइन हो, वेट हो, हर चीज आपको इक्वल मिलती है, कुछ भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। एक डिफरेंस है, यस, ये जो कलर रिंग आप देख रहे हो ना, बस इतना सा कैमरा में डिफरेंस देखने को मिलता है। बाकी यार किसी में मुझे दोनों में से कुछ भी डिफरेंस यहाँ पे नहीं लगा है, दोनों ही आपको सिमिलर अच्छे से डिजाइन देखने को मिलते हैं। मेरा यहाँ पे फेवरेट कौन सा है तो वो मैं यार ये व्हाइट मार्बल वाला ज्यादा पसंद करूंगा एज कंपेयर टू ये ब्लू और ये डुअल टोन वाले फिनिश के अलावा। तो ये मेरा पर्सनल प्रेफरेंस है, ये आपका जो भी पसंदीदा हो आप वो कर लो। बाकी अगर आप पूछोगे तो इन दोनों में से कौन सा मैं आपको लेने के लिए कहूंगा तो मेरा राय यार अभी भी नोट 10 है। मेरे हिसाब से यार ये रेडमी ने जो नोट 10 बनाया है, ये एक आपको एक परफेक्ट स्मार्टफोन मिलता है साढ़े बारह हज़ार रुपये में, four sixty four G B AMOLED display, dual speaker, अच्छी सी बैटरी, थर्टी थ्री वॉट की चार्जिंग एंड बहुत ही डैम गुड कैमरास। तो मैं कहूंगा यार ओवरऑल आपको Redmi Note 10 अच्छा देखने को मिलता है। Why do invest in Redmi Note 10s only for performance, जो भी आपको यार हीटिंग की वजह से इतनी अच्छी नहीं दे पाता है। अगर आपको लेना है तो फिलहाल आप Redmi Note 10 को ईजिली कंसिडर कर सकते हो। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। Hit the subscribe button. Bye.